Hello everybody, welcome to ashish singh lectures. I am Madiha Khan, your friend, who is here to help you with your English language. तो आज की क्लास में हम स्टार्ट करने जा रहे हैं हमारा chapter the rat trap. Rat trap का मतलब क्या हुआ? एक चूहे का पिंजरा। बट यहाँ पे कोई चूहे की पिंजरे की स्टोरी नहीं है। ये स्टोरी किस बारे में है, ये चैप्टर किस बारे में है कि ये जो दुनिया है, ये पूरी दुनिया ही एक क्या है, रैट ट्रैप है, जाल है, जहाँ पे लोगों को क्या दी जाती है, लालच दी जाती है, बेट्स दी जाती हैं, जिसमें वो फंसते हैं और इस पूरे जाल में फंसे ही रह जाते हैं। तो चलो इस स्टोरी को स्टार्ट करते हैं। पहले इसके ऑथर का नाम देख लो। इसके ऑथर है Selma Lagerlöf, ठीक है। ऑथर का नाम क्या है? Selma Lagerlöf. क्लियर? ये याद रख लो बस, ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ नहीं है। चलो, Once upon a time there was a man who went around selling small rat traps of wire. He made them himself at odd moments from the material he got by begging in the stores or at the big farms. But even so, the business was, was not specially profitable, so he had to resort to both begging and petty thievery to keep both body and soul together. ठीक है, एक आदमी था जो क्या करता था, रैट ट्रैप्स चूहे के जो पिंजरे हैं वो बेचता था। वो उन्हें खुद ही बनाता था, जो भी उसे सामान मिलता था फार्म्स पे या कुछ भीख मांगते टाइम, उससे वो उन्हें बनाता था। बट ये जो बिजनेस था ना रैट ट्रैप का, इससे उसका कोई घर वर नहीं चल पाता था, कोई प्रॉफिटेबल बिजनेस नहीं था। तो वो क्या करता था, he had to resort to both beginning, उसे दोनों ही चीज़ें करनी पड़ती थी, बैगिंग भी करनी पड़ती थी, बू-, अ, क्या बोलते हैं, भीख भी मांगनी पड़ती थी, और ये पैटी थीवरी, छोटी छोटी सी चोरियाँ भी करनी पड़ती थी खाने के लिए, ठीक है। Even so his clothes were in rags, his cheeks were sunken and hunger gleamed in his eyes. No one can imagine how sad and monotonous life can appear to such a vagabond who plods along the road left to his own meditations. ठीक है, उसके जो कपड़े थे वो कैसे थे, पूरे रैग्स में से ही, फटे पुराने से कपड़े उसके, उसके चीक्स कैसे हो गए थे, बिल्कुल सिकुड़ गए थे, क्योंकि खाने को प्रॉपरली तो मिल नहीं रहा था। उसकी आँखों में भूख नजर आती थी, ग्लीम, आँखों में भूख नजर आती थी उसके। ठीक है, कोई सोच भी नहीं सकता कि उसकी लाइफ कितनी सैड है, कितनी कैसी है, बिल्कुल मोनोटोनस है, एक ही लय में चल रही है बस। मोनोटोनस का मतलब होना एक ही लय है ना, एक ही लय में चल रही है बस। Appear to such a vagabond. Vagabond कौन होते हैं, जिनको अपन बोलते हैं ना आवारा, ऐसे लोग। Who plods along the road, road left to his own meditation. Plod करना मतलब ऐसे बस थका थका सा ऐसे बस चलना है ना, थकते हुए और ऐसे चलना।
But one day his, this man had fallen into a line of thought which really seemed to him entertaining. He had naturally been thinking of his rat traps when suddenly he was struck by the idea that the whole world about him, the whole world with its land and seas and villages was nothing but a big rat trap. फिर एक दिन उसके माइंड में बस ऐसे अपने रेड ट्रैप्स को देखते देखते एक थॉट आता है कि भाई ये दुनिया भी तो कुछ नहीं है, और दुनिया भी तो बस क्या है, इसमें जो ये समुद्र है, ये ज़मीन है, ये सब चीज़ें क्या है, बस ये एक रेड ट्रैप ही है बड़ा सारा। It had never existed for any other purpose than to set baits for people. It offered riches, enjoys shelter and food, heat and clothing exactly as the rat trap offered cheese and pork, and as soon as anyone let himself be tempted to touch the bait, it closed it on him and then everything came to an end. तो बोलते हैं कि ये जो है ना, बस इसके अलावा इस चीज़ का कोई पर्पस ही नहीं है दुनिया का, कि बस वो जो ऐसे जाल बिछाती जाती है और लोग उसमें फंसते जाते हैं। ठीक है, वो क्या, क्या ऑफर कर रही हैं, अमीरी ऑफर कर रहे हैं, खुशी ऑफर कर रहे हैं, ठीक है, क्लोथिंग है, हर चीज़ है, हर चीज़ मिल रही है तुम्हें दुनिया में, ठीक है। बस वेट क्या हो रहा है कि बस कोई आए इस जाल में फंसे, और वो फंसने के बाद तो बस क्या है, एंड है इस चीज़ का। तो बस वो यही चीज़ें सोचता रहता है कि भाई ये दुनिया भी जो है किसी रेड ट्रैप से, किसी पिंजरे से कम नहीं है। The world had, of course, never been very kind to him, so it gave him unwanted joy to think ill of it in this way. ठीक है, उसके साथ कभी कोई किसी ने अच्छा तो किया नहीं है, कोई उसके साथ कोई बहुत काइंड तो रहा नहीं, तो उसको बहुत एक अच्छा सा मतलब है ना हैप्पीनेस मिल रही थी ये चीज़ें सोचने में, ऐसा गंदा खराब सोचने में उसे, क्योंकि उसे कोई मतलब ही नहीं, जब उसको कोई अच्छा ट्रीट नहीं कर रहा तो उसको उससे सिंपैथी भी क्यों होगी। It became a cherished pastime of his during many dreary ploddings to think of people he knew who had let themselves be caught in the dangerous snare, snare and of others who were still circling around the bait. ठीक है, उसको ये ना एक उसका मतलब बस एक बन गया था, आराम से टाइम पास वाली चीज़ बन गई थी उसके लिए, वो सोचता रहता था। ठीक है, आराम से मतलब चल रहा है रोड पे और जिससे मिल रहा है, जिससे उसको पता चल रही है कि देखा उसने जिसके बारे में कि देखो इस, ये इस जाल में फंस गया, इसने इस चीज़ की लालच करी, इसके साथ ऐसा हुआ, ये सब चीज़ें सोचने लग गया। ठीक है, स्नेयर क्या होता है? स्नेयर का मतलब होता है जाल। ठीक है। <clears throat> One dark evening, as he was treading along the road, he caught sight of a little grey cottage by the roadside and he knocked on the door to ask shelter for the night. Nor was he refused. Instead of the sour faces with ordinarily which ordinarily meet him. The owner, who was an old man without wife or child, was happy to get someone to talk in his loneliness. एक शाम की बात है, ठीक है, उसको एक क्या दिखता है, ग्रे कलर का घर दिखता है, कॉटेज दिखता है। तो वो क्या करता है उस घर में कि रुक सकूँ मैं, शेल्टर मिल सके मुझे। तो बेसिकली उसका ऐसे नॉर्मली क्या होता था कि अगर कोई किसी से हेल्प मांग रहा है तो लोग उसको ऐसे देखते थे। यहाँ सार फेसेस बोला गया, सार फेसेस का अगर हम लिटरल मीनिंग देखें तो क्या हुआ, खट्टे मुंह, मतलब एक तरीके से मुंह बना रहे हैं लोग उसको देख के। बट यहाँ पे क्या हुआ, उसे मना नहीं किया गया, नॉर वॉज ही रिफ्यूज्ड, ठीक है, उसे मना नहीं किया गया, उसे अच्छे से welcome किया गया, ठीक है, किस आदमी के द्वारा, जिसकी कोई फैमिली नहीं है, कोई वाइफ वगैरह नहीं है, वो खुद भी अकेला है, लोनलीनेस अकेलापन है ना, उसको खुद को भी, तो उसने उसे आराम से welcome किया। Immediately he put the porridge pot on the fire and gave him supper. Then he carved off such a big slice from his tobacco roll that it was enough both for the stranger's pipe and his own. उन्होंने उसके बाद क्या किया, पॉरेज होता है ना, खाना होता है ऐसा ओट्स वगैरह का दलिया टाइप है ना, पॉरेज होता है, तो वो दिया गरम करके उन्हें, ठीक है, सपर मतलब डिनर लंच, ये जो चीज़ होती है सपर, उसको खाना दिया। और उसके बाद उसका जो टबैको रोल था, बीड़ी है ना, जो रोल होता है ऐसा, उसमें से उसको क्या किया, टबैको रोल कट करके दिया कि दोनों के पाइप्स में वो आराम से आ रहा था और वो स्मोक कर रहे थे। Finally he got out an old pack of cards and played jollies with his guest until bed time. फिर से उन्होंने गेम खेला जब तक क्या हो गया था, सोने का टाइम नहीं हो गया था। The old man was just as generous with his confidences as with his porridge and tobacco. The guest was informed at once that in his days of prosperity, his host had been a crofter at Ramsjo Iron Works and had worked on the land. ठीक है, जो ओल्ड मैन था वो बहुत जेनरस था हर चीज़ के, मतलब जेनरस होना, कोई उसका दिल छोटा नहीं था, दिल बहुत बड़ा था उसका। उसने उसे खाने को भी दिया, अपना टबैको रोल भी शेयर किया, तो अच्छा था। तो अब यहाँ पे the guest was informed, guest कौन था, जो रेड ट्रैप बेच रहा था वो आदमी, उसको बताया गया है कि मैं अपने टाइम में क्या था, एक बहुत अच्छा क्राफ्टर था, कहाँ, रामजो आयरन वर्क्स में। ठीक है, समझ आया यहाँ तक? Now that he was no longer able to do the day labor, it was his cow which supported him. अब एज हो गई है बंदे की, अब वो नहीं कर सकता, लेबर काम नहीं कर सकता, तो उसकी जो काव है ना वही उसे सपोर्ट करती है, वही दूध देती है, वही दूध वो यूज़ भी करता है और उससे मनी भी मिलता है। Yes, that Bossy was extraordinary. यहाँ पे गाय की बात हो रही है कि भाई वो जो गाय है ना बॉसी, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी है। क्यों एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी है? She could give milk for the creamery every day and last month he had received all of 30 kronor in payment. ठीक है, वो इतना क्रीमी मिल्क देती है रोज और लास्ट मंथ की पेमेंट उसे कितनी मिली है, 30 क्रोनोर। क्रोनोर जो है ना, ये क्रोनोर ये क्या है, एक स्वीडिश करेंसी है।
ठीक है, स्वीडिश करेंसी है, ठीक है। उसको क्या मिले हैं? 30 क्रोनोर मिले हैं। The stranger must have seemed incredulous for the old man got up and went to the window, took down a leather pouch which hung on a nail in the very window frame and picked out 3 wrinkled 10 kronor bills. ठीक है, stranger must have seemed incredulous, एकदम वो ऐसा हो जाता है, मतलब सरप्राइज था कि भाई ये मुझे पैसे दिखा रहा है, वो कम नहीं था। फिर वो जाके उसको लिटरली वहाँ से पाउच उठाता है और वो दिखाता है और उसके अंदर 3 रिंकल्ड 10 क्रोनोर नोट होते हैं, मतलब 3 नोट्स हैं 10-10 क्रोनोर के, ऐसे रिंकल्ड हुए हुए। These he held up before the eyes of his guest, nodding knowingly that and then stuffed them back into the pouch. ठीक है, उसको वो दिखाता है गेस्ट को, जो, अ, रेड ट्रैप बेच रहा है उसको दिखाता है, ऐसे नॉड करता, नॉड करना, ऐसे गर्दन हिलाना, ठीक है, फिर पैसे वापस पाउच में डाल देता है। The next day both men got up in good season. The crofter was in a hurry to milk his cow, and the other man probably thought he should not stay in bed when the head of the house had gotten up. They left the cottage at the same time. The crofter locked the door and put the key in his pocket. The man with the red trap said goodbye and thank you, and thereupon each went their own way. ठीक है, तो अब क्या हुआ नेक्स्ट डे, अच्छा, अच्छा सा मॉर्निंग में सब उठते हैं दोनों, तो उसको जो होस्ट है घर का, ठीक है, वो उसको अपनी गाय का दूध निकालने के लिए जाना होता है, और दूसरा सोचता है कि भाई जब हेड नहीं है घर का तो मैं कैसे रहूँ यहाँ पे, तो वो भी उठ के दोनों बाहर निकलते हैं साथ में। जो रेड ट्रैप सेलर होता है वो उसको, जो होस्ट होता है घर का, उसको thank you बोलता है, गुड बाय बोलता है, और दोनों अपने अपने रास्ते चले जाते हैं। ठीक है। But half an hour later, the rat trap peddler stood again before the door. He did not try to get in, however, he only went up to the window, smashed a pane stuck in his hand and got hold of the pouch with the 30 kroner. ठीक है, आधे घंटे बाद क्या होता है, जो जा रहा होता है ना वो रेड ट्रैप सेलर, वो रुक जाता है और फिर वो वापस आता है घर की तरफ। अब वो घर नहीं खोलता, वो क्या करता है, जो विंडो जहाँ पे वो कील से टिका हुआ होता है ना, उसका पाउच, लेदर पाउच, वो बस उस विंडो की एक खिड़की, पेन क्या हो गया, शीशा, ठीक है, पेन होता है शीशा, कांच, ठीक है, बस वहाँ से उसको तोड़ के और वो पाउच ले लेता है जिसमें 30 क्रोनर होते हैं। He took the money and thrust it into his own pocket, then he hung the leather pouch very carefully back in its place and went away. फिर उसमें से वो मनी निकाल के अपनी जेब में रख लेता है और वो लेदर पाउच जो है वैसा का वैसा वापस वहीं टांग देता है। As he walked along with the money in his pocket, he felt quite pleased with his smartness. He realized, of course, that at first he dared not continue on the public highway but must turn off the road into the woods. जब वो पैसे लेके जा रहा था उसको बहुत मतलब अच्छा फील होता, भाई मेरी स्मार्टनेस देखो, ऐसा किया मैंने ये वो।
ठीक है, फिर वो सोचता है कि भाई ऐसा ना हो कि मैं पकड़ा जाऊँ, तो वो क्या करता है, पब्लिक जो क्या है हाईवे नहीं लेके कहाँ जाता है, into the woods. Into the woods मतलब जंगल के रास्ते से जाना बेटर समझता है। During the first hours, this caused him no difficulty. Later in the day, it became worse, for it was a big and confusing forest which he had gotten into. He tried to be sure to walk into a definite direction, but the paths twisted back and forth so strangely he walked and walked without coming to the end of the wood, and finally he realized he had only been walking around in the same part of the forest. वो वुड्स तो ले लेता है, ठीक है, डे टाइम में उसको कोई इतनी डिफिकल्टी नहीं होती। फिर क्या होता है, धीरे धीरे जब <clears throat> शाम भी होने लगती है तो ये सब क्या होता है, वर्स होता चले जाता है, बुरा होता चले जाता है, क्योंकि फॉरेस्ट जो है वो कंफ्यूजिंग होने लग जाता है ना रात में, ऐसा समझ नहीं आता कहाँ जाना है। फिर वो चलता रहता है, चलता रहता है, चलता रहता है, फिर फाइनली उसे रियलाइज होता है कि भाई मैं कहीं से भी कहीं जा रहा हूँ, एक ही जगह पे आकर वापस अटक रहा हूँ। All at once he recalled his thoughts about the world and the rat trap. Now his own turn had come. ये जब वो देखता ना कि कहीं से भी जाऊँ एक ही जगह आके फंस रहा हूँ, तो उसे अपना वो रेड ट्रैप वाला जो आइडिया है ना कि पूरी दुनिया जो है रेड ट्रैप है, वो वाला आइडिया याद आता है और अब ये मेरी टर्न है इस जाल में फंसने की, ठीक है। He had left himself befooled by a bait and had been caught. ठीक है, उसने क्या किया, एक जो बेट थी, जो लालच था, जो पैसे मिल रहे थे उसे, उसके चक्कर में क्या वो बेवकूफ़ बना और फंस गया। The whole forest with its trunk and branches, its thickets and fallen logs closed in upon him like an impenetrable prison from which he could never escape. वो पूरा फॉरेस्ट, उसकी जो पूरी इतनी लंबी लंबी डालियाँ और टूटे हुए लॉग्स वगैरह जो भी थे, वो सब कैसा दिख रहा था उसे कि जैसे क्या हो, एक प्रिजन हो। इम्पेनेट्रेबल, इम्पेनिट्रेबल का मतलब क्या हुआ, जिसमें से निकला ना जा सके, ठीक है, जिसमें से एंट्री या एग्जिट नहीं हो सके, ऐसा जेल लगने लगा था उसे, ठीक है, जिसमें से वो निकल नहीं सकता था। It was late in December. Darkness was already descending over the forest. This increased the danger and increased also his gloom and despair. ठीक है, दिसंबर का टाइम है, दिसंबर लेट मतलब दिसंबर की भी एंडिंग की बात हो रही है। डार्कनेस जो है पूरे फॉरेस्ट पे ऑलरेडी छा रही थी, इसकी वजह से क्या हुआ, डेंजर ऑब्वियसली डार्कनेस हो रही है, शि-, अ, अंदर जानवर भी हो सकते हैं जंगल में जो शिकार करने आएँगे, ठीक है। और साथ में क्या चीज़ इंक्रीज हो रही थी, उसकी ग्लूम और डिस्पेयर। ग्लूम हो गया आपकी उदासी और डिस्पेयर होता है आपका निराशा।
ठीक है। Finally, he saw no way out and he sank down on the ground, tired to death, thinking that his last moment had come. But just as he laid his head on the ground, he heard a sound, a hard, regular thumping. There was no doubt as to what that was. He raised himself. Those are the hammer strokes from an iron mill. He thought there must be people nearby. ठीक है, अब क्या होता है, अब उसे लगता है कि यहाँ से कोई निकलने का है ही नहीं, कोई तरीका ही नहीं कि मैं यहाँ से निकल सकता हूँ। फिर वो क्या करता है, वहीं पे ही बस मेरे आखिरी मोमेंट है ये, बस ये मेरे आखिरी पल है लाइफ के, और वो वहीं लेट जाता है। जैसे ही वो अपना सर रखता है ना ज़मीन पे, उसको एक थम्पिंग का साउंड, मतलब ऐसे टक टक करके आवाज़ आती है ना, ऐसा साउंड सुनाई देता है। वो जल्दी से देखता है और उसे फील होता है कि ऐसी आवाज़ आ रही है कि कोई हथौड़ा मार रहा है कहीं पे, तो इसका मतलब यहाँ लोग तो है ही कहीं आसपास। तो वो क्या करता है, ही समन्ड ऑल his strength, अपनी जितनी भी स्ट्रेंथ है सबको इकट्ठा करता है, and staggered in the direction of the sound, और उस साउंड की डायरेक्शन में जाने लगता है। The Ramsjo Iron Works, which are now closed down, were not so long ago a large plant with smelter, rolling mill and forge. ठीक है, अब वो कहाँ पहुंच जाता है, रामजो आयरन वर्क। रामजो आयरन वर्क याद है जो, अ, होस्ट था घर का, ग्रे कॉटेज का, वो वहाँ पे ऑलरेडी क्राफ्टर था पहले, वो बता चुका है हमें ना। अब ये जो है वहीं पहुंचता है। ठीक है, कहाँ, रामजो आयरन वर्क्स। ठीक है, तो वो जो जगह है ना जो अभी बंद है, पहले कैसी थी, बहुत बड़ा एक सिस्टम था, प्लांट लगाना बहुत बड़ा एक सिस्टम था, जिसमें क्या था, स्मेल्टर, स्मेल्टर धातु गलाना, गलाने वाली चीज़, कोई मशीन ऐसी धातु गलाती है जो है ना, वो चीज़, रोलिंग मिल थी और एक बहुत बड़ा फोर्ज था। In the summer time long lines of heavily loaded barges and scows slid down the canal, which led to a large inland lake, and in the winter time the roads near the mill were black from all the coal dust which sifted down from the big charcoal crates. Barges and scows, ठीक है, समर टाइम में बात हो रही है कि हेवीली लोडेड बार्जेस और स्काउ, बार्जेस और स्काउ दोनों क्या होती हैं, नाव, ठीक है, माल है उनमें पूरा, और ऐसी नाव जो कहाँ जा रही है, कैनाल से जा रही है, जो कहाँ है, लेक में निकल रही है। और विंटर टाइम में क्या होता था, जो कोल की डस्ट वगैरह निकलती थी ना, उससे वो सब बिल्कुल भर जाता था। During one of the long dark evenings just before Christmas, the master smith and his helper sat in the dark forge near the furnace, waiting for the pig iron which had been put in the fire to be ready to put on the anvil. अब उस दिन की बात क्या हो रही है, क्रिसमस आने वाला, देखो लॉन्ग हमने क्या पढ़ा अभी, लेट दिसंबर, दिसंबर के आखिरी के दिन है ना। तो क्रिसमस के टाइम से पहले क्या होता है, जो मास्टर स्मिथ है और उसके जो हेल्पर्स हैं, है ना, वो क्या करते हैं, बैठे होते हैं फर्नेस के सामने, भट्टी के सामने, एक बड़ा सारा आयरन का ब्लॉक है, उसको कहाँ रखते हैं, पहले वो फायर में जाता है और फिर उसको कहाँ रखते हैं, एनविल पे। एनविल क्या होता है, एनविल होता है ऐसा प्लेस जहाँ पे आप है ना क्या करते हो, जब आपका आयरन आप पिघलाते हो फिर उसको शेप देने के लिए हैमर से मारते हो ना, जहाँ रखते हो जो सरफेस पे, वो होता है आपका एनविल, ठीक है। Every now and then one of them got up to stir the glowing mass. Glowing mass, देखो कभी भी देखा है ना आपने कोई भी ऐसा आ, अपना चम्मच ही गर्म हो जाता है अगर हम उसको आग पे रखते हैं तो वो कैसा ग्लो करने लगता है, ऑरेंजिश होने लगता है, तो वो ग्लोइंग मास जो है वो धातु की बात हो रही है जो पिघल रहा है फर्नेस में। With a long iron bar returning into a few moments, dripping with perspiration, though as was the custom, he wore nothing but a long shirt and a pair of wooden shoes. तो वो क्या कर रहा है, एक तो उसको घुमा रहा है और फिर क्या करता है, वो आ रहा होता है थोड़ी देर में ड्रिपिंग विद पर्सपिरेशन। पर्सपिरेशन का मतलब हुआ पसीना, ठीक है। अब तुम इतना हाई टेम्परेचर के सामने होगे तो तुम्हें पसीना ही आएगा। और उसने क्या पहन रखा था, एक शर्ट पहन रखी थी लॉन्ग सी और वुडन शूज़ पहन रखे थे, जलने का खतरा ना हो ये सब चीज़ों की वजह से। All the time there were many sounds to be heard in the forge. The big bellows groaned and the burning coal crackled. उस टाइम फोर्ज में अलग-अलग तरीके की आवाज़ें आने लगती थी। The big bellows groaned, big bellows groaned. किसी को अगर चोट लग गई हो, सपोज करो या हाथ जल गया हो, तो उसका दर्द के मारे, पीड़ा के मारे कराहना कहते हैं ना हम, चीखना चिल्लाना, वो वाली चीज़। और बर्निंग कोल क्रैकल्ड, और जो कोल बर्न होता है, कोयला बर्न होता है तो कैसी क्रैकलिंग की आवाज़ें आती हैं, वो वाली साउंड, सब साउंड्स आती थी। The fire boy shoveled charcoal into the maw of the furnace. ठीक है, फायर बॉय क्या करता है, चारकोल डालता है किसमें, maw of the furnace. Maw का मतलब क्या हुआ, मुंह। What happened, ठीक है, मुंह, मुंह में किसके, फर्नेस की जो एंट्री है, मतलब है ना ओपनिंग है, उसमें with a great deal, deal of clatter. Outside roared the waterfall and a sharp north wind whipped the rain against the brick tiled roof. और बाहर क्या है, वाटरफॉल भी है बाहर, ठीक है, और क्या चल रही है, विंड चल रही है बहुत तेज। Clear? It was probably on account of all this noise that the blacksmith did not notice that a man had opened the gate and entered the forge until he stood, stood close up to the furnace. ठीक है, ये जो सब साउंड और नॉइजेज आ रही हैं ना, इसकी वजह से जो मास्टर है वहाँ का, ठीक है, और जो दूसरे लोग हैं वहाँ के, जो लोहार हैं, ब्लैक स्मिथ लोहार, ठीक है, वो क्या कर रहे हैं, सुन नहीं पाते हैं, नोटिस नहीं कर पाते कि कोई गेट खोल के अंदर आ चुका है, कब तक, जब तक वो आके भट्टी के पास नहीं खड़ा हो जाता। Surely it was nothing unusual for poor vagabonds without any better shelter for the night to be attracted to the forge by the glow of light which escaped through the sooty panes.
And to come to a warm and come in to warm themselves in front of the fire. ठीक है, तो उनके लिए कोई ऐसा नया नहीं था कि हाँ भाई आते हैं ऐसे लोग, आ जाते हैं ऐसे लोग, वेगाबॉन्ड्स, आवारा या बैगर्स वगैरह की बात कि भाई बाहर ठंड है तो आ जाते हैं अंदर, गर्माहट के लिए आ जाते हैं, शेल्टर के लिए आ जाते हैं, तो कोई ऐसी बड़ी बात नहीं। सूटी पेन्स, मैले शीशे, ठीक है। The blacksmith glanced only casually and indifferently at the intruder. बस उसने देखा, ब्लैकस्मिथ ने बस उसको देखा इंट्रूडर की तरफ। जो इंट्रूडर कौन है यहाँ पे, जो रेड ट्रैप सेलर है ना, वो वो आया, उसकी बात हो रही। He looked the way people of his type usually did, with a long beard, dirty, ragged and with a bunch of rat traps dangling on his chest. ऐसा होता है ना कि भाई एक ऐसा आदमी जिसके कपड़े भी अच्छे नहीं है, डर्टी सा है और रेड ट्रैप से हाथ में, उसको कैसे देखते हैं, बस उसी तरीके से उसने भी देखा। He asked permission to stay and the master blacksmith nodded a haughty consent without honoring him with a single word. ठीक है, उसने परमिशन मांगी कि मैं यहाँ रुक सकता हूँ यहाँ पे, ठीक है। तो वो जो मास्टर ब्लैकस्मिथ है वो क्या करता है, बस ऐसे गर्दन हिलाता है, किसमें, हॉटी कंसेंट, कंसेंट में। हॉटी होता है घमंडी, ठीक है, कंसेंट देना, अनुमति देना, ठीक है। तो ऐसा मतलब घमंड वाले वे में बस हाँ गर्दन हिलाता था कि हाँ चल रुक सकता है, ऐसे कर देता है उसको, ठीक है, कुछ बोलता भी नहीं है मुंह से। The tramp did not say anything either. जो आता है, जो ट्रैम्प है वो भी कुछ नहीं बोलता, जो सेल, रेड ट्रैप सेलर है वो भी कुछ नहीं बोलता। He had not come there to talk but only to warm himself and sleep, क्योंकि वो वैसे भी बात करने तो आया नहीं है, बस उसको तो गर्म रहना और सोना है, इसलिए आया है वो। In those days, the Ramsjo Iron Mill was owned by a very prominent iron master whose greatest ambition was to ship out good iron to the market. He watched both night and day to see that the work was done as well as possible, and all this very moment he came into the forge on one of his nightly rounds of inspection. ठीक है, पुराने समय में मतलब थोड़ा सा जब रामजो आयरन वर्क जो है बहुत अच्छी थी, चलती थी जब, उस समय का एक क्या है, प्रोमिनेंट आयरन मास्टर, मतलब प्रोमिनेंट आयरन मास्टर मतलब बहुत अच्छा तगड़ा, जिसका सिर्फ पर्पस क्या था कि बस भाई अच्छे से अच्छी आयरन जो है निकलनी चाहिए, मिलनी चाहिए जितना हो सके, ठीक है। वो पूरा दिन रात देखता था कि काम अच्छे से हो रहा नहीं हो रहा, तो वो आता है, जस्ट एंटर होता है उस टाइम में इंस्पेक्शन के लिए। क्लियर।
Naturally, the first thing he saw was the tall ragamuffin who had eased his way to so close to the furnace that steam rose from his wet rags. उसकी सबसे पहले नज़र कहाँ पड़ी? एक टॉल रैगमफिन। रैगमफिन किसे बोल रहे हैं यहाँ पे? एक जैसे ऐसे रैग टाइप के कपड़े पहने हैं ऐसे ही, ठीक है, और मफिन लड़का, ठीक है, एक लंबा सा रैगमफिन, एक ऐसा लड़का जिसने क्या किया है, फर्नेस के बिल्कुल इतना क्लोज हो गया है कि जो स्टीम है ना वो उसके कपड़ों में से भी निकलने लग गई है अब, ठीक है। उसकी सबसे पहले नज़र जो प्रोमिनेंट आयरन मास्टर है ना, जो अभी जस्ट आया है, ठीक है, मास्टर ब्लैक स्मिथ की बात नहीं कर रही हूँ मैं, जो आयरन मास्टर आया है ना वो, उसकी नज़र जो पड़ती है सबसे पहली चीज़ पे। The Iron Master did not follow the example of the blacksmiths who had hardly deigned to look at the stranger. Iron Master जो है ना, वैसे नहीं थे, ब्लैकस्मिथ जैसे नहीं थे कि बस हाँ देख लिया या क्या था, ऐसे घमंडी नहीं थे। He walked close up to him, looked him over very carefully, then tore off his slouch hat to get a better view of his face. But of course it is you, Nils Olof, he said. How you do look? The man with the rat trap's had never before seen the Iron Master at Ramsjo and did not even know what his name was. ठीक है, अब वो आते हैं, वो आके देखते हैं, तो अब क्या करते हैं, वो अपनी टोपी हटा के देखते हैं, उन्हें दिखता नहीं है तो टोपी हटा के देखते हैं कि भाई कौन है। फिर वो क्या बोलते हैं कि but of course it is you Nils Olof. अब वो जो रेड ट्रैप सेलर है ना, उसको वो क्या करते हैं, उन्हें लगता है कि वो उनका कोई एक्वेंटेंस है, एक्वेंटेंस उनका कोई जानने वाला है, ठीक है, जिसका नाम क्या है, निल्स ओलोफ, और वो उस रेड ट्रैप को निल्स ओलोफ समझ बैठते हैं, ठीक है। वो कहते हैं कि तुम कैसे लग रहे हो, और जो रेड ट्रैप सेलर था उसने तो कभी देखा ही नहीं था आयरन मास्टर को, ना तो वो उनका नाम भी नहीं जानता था, ठीक है। But it occurred to him that if the fine gentleman thought he was an old acquaintance he might perhaps throw him a couple of kronor. Therefore he did not want to undeceive him all at once. ठीक है, बट उसे ये समझ आ जाता है कि हाँ ये मुझे ना अपना कोई पुराना साथी समझ रहे हैं और हो सकता है कि मेरे को कुछ पैसे वैसे भी दे दें, तो वो क्या करता है, उनको डिसीव नहीं करता है, मतलब उनको मतलब मना नहीं करता है कि भाई तुम मुझे नहीं जानते या मैं नील्स ओलोफ नहीं हूँ। Yes, God knows things have gone downhill with me, he said. You should not have resigned from the regiment, said the Iron Master. तो वो क्या बोलते हैं, जब बोलते हैं ना देखो तुम्हारी हालत देखो, आयरन मास्टर जब ये बात बोलते हैं कि देखो तुम्हारी हालत देखो कैसे हो गए क्या, तो वो बस ये सोचता है कि चलो अपन भी बोल देते हैं कि ऐसा है कि हाँ थोड़े से हालात सही नहीं चल रहे थे, चीज़ें थोड़ी सी ऐसी हो गई हैं मेरे साथ। और तो फिर आयरन मास्टर कहते हैं कि तुम्हें वो जो रेजिमेंट था उस पर से रिज़ाइन नहीं करना चाहिए था। रेजिमेंट कोई दल है कोई, है ना, इस तरीके का, उसमें से रिज़ाइन नहीं करना चाहिए था। तो बोलता है दैट वाज द मिस्टेक, एक गलती हो गई वही। If only.
I had still been in the service at the time, it never would have happen. happened. Well, now, of course, you will come home with me to go along up to the manor house and be received by the owner like an old regimental comrade that, however, did not please the tramp. No, I couldn't think of it, he said, looking quite alarmed. फिर वो उसे क्या बोलता है कि चलो ठीक है, अब जो भी था तुम अब घर चलो मेरे, ठीक है, वहाँ चलो। कैसे? ट्रैम्प की तरह मत चलो, मेरे जो तुम एक कॉमरेड हो ना, साथी हो, उस तरीके से चलना। तो ये सुन के जो रेड टेप सेलर होता है ना, वो क्या बोलता है, I couldn't think of it, नहीं मैं नहीं चल सकता, क्योंकि वो अलार्म हो जाता है, क्या पता इस चीज़ से मैं फंस जाऊँ, कुछ हो जाए, वो ये चीज़ सोचने लगता है। He thought of the thirty kronor, और उसके माइंड में सडन क्या आता है, थर्टी क्रोनर, कि भाई मेरे पास तो वो थर्टी क्रोनर की चोरी करके बैठा हुआ हूँ मैं, और यहाँ चले गया तो हो सकता है कि फंस जाऊँ, है ना। To go up to the manor house would be like throwing himself voluntarily into the lion's den, खुद ही शेर की गुफा में कूदने वाली बात हो जाएगी ये तो, अगर मैं मैनर्स हाउस में चला जाता हूँ तो। He only wanted a chance to sleep here in the forge and then sneak away as inconspicuously as possibly. वो क्या चाहता है बस कि मैं यहाँ सो जाऊँ और बस यहाँ से छुप के निकल जाऊँ, जैसे मुझे किसी ने देखा ही ना हो, इस तरीके से। The iron master assumed that he felt embarrassed because of his miserable clothing. Please don't think that I have such a fine home that you cannot show yourself there. He said, Elizabeth is, Elizabeth is dead, as you may already have heard. तो आयरन मास्टर को लगता है कि भाई वो मना कर रहा है तो वो इसलिए मना कर रहा है कि उसकी हालत ऐसी हो रही है, उसको शर्म आ रही है शायद आने में। तो बोलता है भाई मेरा घर भी कोई ऐसा आलीशान सा नहीं है कि तुम शो नहीं कर सको खुद को, तुम आ नहीं सको। और एलिजाबेथ तो मर चुकी है। एलिजाबेथ कौन? आयरन मास्टर की वाइफ, ठीक है। और ये तो तुमने सुन ही लिया होगा। My boys are abroad and there is no one at home except my oldest daughter and myself. मेरे जो लड़के हैं वो भी बाहर हैं, फॉरेन में, घर में सिर्फ मैं और मेरी सबसे बड़ी बेटी रहते हैं। We were just saying that it was too bad we didn't have any company for Christmas. Now come along with me and help us make the Christmas food disappear a little faster. तो वो बोलता है कि बस हम तो ये, हाँ, कैसे ना, हम तो बस अभी यही सोच ही रहे थे, यही बात कर रहे थे। तो वो बोलता है कि हम ऐसे ही बस अभी यही सोच रहे थे कि हमारे साथ तो क्रिसमस शेयर करने वाला कोई है ही नहीं, सेलिब्रेट करने वाला कोई है ही नहीं, अब तुम आ गए हो तो तुम चलो, जिससे क्या होगा, खाना और जल्दी हम ख़त्म कर सकेंगे। But the stranger said no and no and again no, and the ironmaster saw that he must give in. It looks as though Captain Von Stahl preferred to stay with you tonight, Stjernström, he said the, to the master blacksmith and turned on his heel. ठीक है, वो मना ही करता रहता तो फिर आयरन मास्टर सोचते हैं कि चलो छोड़ो। फिर वो जो वहाँ काम करने वाला एक बंदा होता है, कौन? स्टर्न स्टॉम। देखो यहाँ कंफ्यूज मत होना, स्टर्जन स्टॉम क्यों नहीं बोल रहे हो आप? क्या होता है कभी कभी जे की जो वॉइस होती है ना वो कैसी निकलती है, एच की तरह, ठीक है, इसलिए मैं क्या बोल रही हूँ यहाँ पे स्टर्न स्टॉम, ठीक है। तो बोलते हैं कि भाई ये जो हमारे कैप्टन वॉन स्टेल है ना, ये तो आज तुम्हारे साथ ही रुकने की सोच रहे हैं, ठीक है। But he laughed to himself as he went away and the blacksmith who knew him understood very well that he had not said his last word. और वो वहाँ से हँसते हुए निकल जाते हैं। और जो ब्लैक स्मिथ है ना, ये स्टर्न स्टॉर्म, ठीक है, जो ब्लैक स्मिथ वो समझ जाता है कि भाई ये अभी बात पूरी करके नहीं गए, कुछ ना कुछ ये करेंगे। वो इस तरीके से हंस के जाते हैं iron master. It was not more than half an hour before they heard the sound of carriage wheels outside the forge and a new guest came in, but this time it was not the iron master. अब आधा घंटा ही नहीं हुआ होता है, आधा घंटा भी नहीं हुआ होता है, और इनको आवाज़ आती है कि कोई कैरेज व्हील आ रहा है। कैरेज व्हील मतलब जैसे टांगे वगैरह होते हैं ना, वो उसकी आवाज़ आती है उन्हें। और इस बार कोई और गेस्ट आया है जो कि आयरन मास्टर नहीं है। तो वो गेस्ट है कौन? He had sent his daughter, apparently hoping that she would have a better power of persuasion than he himself. तो वो अपनी डॉटर को भेजते हैं। क्यों? वो सोचते हैं कि भाई मेरे से ज़्यादा अच्छे से ये मना सकती है। परसुएशन किसी को मनाना किसी चीज़ के लिए। She entered followed by a valet carrying on his arm a big fur coat. ठीक है, she was not at all pretty but seemed modest and quite shy. वो आती है, साथ में उनका एक वैलेट आता है जिसके पास उनका क्या होता है, फर कोट होता है। वो इतनी प्रिटी नहीं थी बट मॉडेस्ट लग रही थी, अच्छी थी और थोड़ी शर्मीली सी लग रही थी। In the forge, everything was just as it had been earlier in the evening. The master blacksmith and his apprentice still sat on their bench, and iron and charcoal still glowed in the furnace. Forge में जैसी चीज़ें चल रही थी सब वैसा ही चल रहा था। जो मास्टर ब्लैक स्मिथ थे वो बैठे थे अपने लोगों के साथ, अपने साथियों के साथ बेंच पे, और जो कोल है और आयरन है वो फर्नेस में जल ही रही थी, गर्म हो ही रही थी। The stranger had stretched himself out on the floor and lay with a piece of pig iron under his head and his hat pulled down over his eyes. अब वो क्या करता है, जो स्ट्रेंजर है, स्ट्रेंजर कौन है, Rattrap सेलर। वो क्या करता है, एक आयरन का ब्लॉक लेता है, अपने सर के नीचे रख लेता है तकिए की तरह और जमीन पर लेट जाता है। As soon as the young girl caught sight of him, she went up and lifted his hat. The man was evidently used to sleeping with one eye open. He jumped up abruptly and seemed to be quite frightened. ठीक है, अब वो जो लड़की है वो जैसे ही उसे देखते हैं तो वो उसकी हैट हटाती है उसके फेस पे से। तो अब देखो ऐसा बंदा जो सड़कों पे सो रहा है, सड़कों पे रह रहा है, तो अलर्ट भी रहता है ना, तो एक आँख खोल के ही सोता था, ठीक है। तो वो जैसे ही हटाती हैं उसकी हैट, वो खड़ा हो जाता है एकदम डर के मारे, एकदम खड़ा हो जाता है, ठीक है। इसके आगे की स्टोरी हम करेंगे कंटिन्यू नेक्स्ट क्लास में। ये क्लियर है इतनी स्टोरी? बस इतना ही पढ़ते हैं आज, क्योंकि बहुत लंबा चैप्टर है ये, लिटरली बहुत लंबा चैप्टर है ये। तो आज के लिए इतना काफ़ी है आप लोगों के लिए। नेक्स्ट क्लास में हम इसके आगे की स्टोरी जानेंगे कि फिर क्या हुआ, उस लड़की से मिलने के बाद रेड ट्रैप सेलर के साथ क्या हुआ वो जानेंगे, ठीक है। तब तक के लिए this is Madiha Khan signing off right now. Have a nice day.